हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए व्लॉग में। दोस्तों आज मैं आपको बॉलीवुड के स्वर्ण युग के सबसे सुप्रसिद्ध अभिनेताओं में से एक dilip kumar जी और उनकी पत्नी सायरा बानो जी का जो है घर यानी उनका बंगला जो है दिखाने वाला हूँ। तो आप जो मेरे पीछे दोस्तों ये ये देख रहे हैं बोर्ड लगा हुआ, तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा, देखिए पद्म विभूषण श्री dilip kumar bungalow ये यहाँ पे है। और उसके नीचे आप देखेंगे यहाँ पे देखिए उनकी पत्नी का भी नाम है, उनका भी जो है आ, लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे सायरा बानो बंगला। तो dilip kumar जी और उनकी जो वाइफ है सायरा बानो, दोनों का बंगला इसी रूट में है, यहाँ देख सकते हैं। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं अभी काम चालू है इस पर, ये पहले एक बंगला हुआ करता था, बंगला नंबर सोलह, जिसमें dilip kumar जी रहते थे। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ अभी है, बोर्ड लगा हुआ है यहाँ पे देखिए dilip kumar का जन्म जो है वो पाकिस्तान में हुआ था और dilip kumar साहब का जो ओरिजिनल नाम था वो यूसुफ खान था। यहाँ देख सकते हैं ये बंगला जो है पहले बंगला नंबर सोलह था। और ये जो गली देख रहे हैं ये रोड नरगिस दत्त रोड है, आगे की तरफ भी जाती है। तो यहाँ पे ये बंगला जो अभी टूट गया है और ये वही प्रॉपर्टी है जिस जिसको लेकर जो है dilip kumar और उसके भाई के बीच जो है काफ़ी विवाद हुआ था और बाद में जो है यह विवाद कोर्ट तक पहुँचा था। तो बाद में कोर्ट ने यह जो प्रॉपर्टी है पूरी तो उसको dilip kumar और उनकी जो पत्नी है सायरा बानो उनको दे दिया था। तो ये देख सकते हैं बाद में सायरा बानो ने इच्छा जताई कि इस इस जगह पे जो एक बड़ा सा अपार्टमेंट बनाया जाए। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पे काम चालू है और काम जो है कब से चालू हुआ है यहाँ भी बोर्ड लगा हुआ दिख जाएगा आपको। मार्च में दो हज़ार बाईस में जो यहाँ पे काम चालू है। और ये जब बंगला नंबर सोलह हुआ करती थी, अभी भी इसका गेट देख सकते हैं, उस ज़माने की गेट है, काफ़ी मजबूत गेट है, लोहे की बनी हुई है, पूरा आपको दिख रहा होगा यहाँ। और आप यहाँ से थोड़ा आगे जाएंगे, थोड़ा आगे दो सौ मीटर आगे जाएंगे तो dilip kumar की जो पत्नी है सायरा बानो उनका भी बंगला दिख जाएगा। मैं भी आपको दिखाने वाला हूँ वो। तो पहले आप ये देख लीजिए कुछ इस तरीके का जो है अभी काम चालू है, अभी जो है ये बन रहा है पूरा, देख लीजिए आप ये ऐसा। और ये जो रोड है ये संजय दत्त की जो माँ थी नरगिस दत्त, तो उन्हीं के नाम पे जो है ये आ, सड़क का नाम जो है मार्ग का नाम रखा गया है। आगे आपको आ, इमरान हाशमी का घर मिलेगा, सायरा बानो का घर है और संजय दत्त का घर है। तीनों का घर मैं आपको दिखाऊंगा आगे जाके। तो फाइनली दोस्तों मैं आ चुका हूँ जो dilip kumar की पत्नी थी सायरा बानो उनके बंगले पे। ये देख सकते हैं यहाँ पे आपको नेम प्लेट भी मिल जाएगा और ये बंगले का नाम है। और यहाँ आप आगे जाएंगे, ये इसी रोड से मैं अभी आया हूँ। जस्ट आगे जो है आपको मैं दिखाया था dilip kumar का जो बंगला है सोलह नंबर बंगला जो अभी टूट गया वो बन बन रहा है अभी। उससे आप जस्ट दो मिनट के आगे आएंगे तो आगे आपको ये बंगला मिल जाएगा उनकी वाइफ का। मैं आपको पूरा डिटेल में दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ ऐसा दिखेगा उनका गेट जो है पूरे लोहे का। आ, यहाँ बैठे हुए मैं इनसे बात करता हूँ। आ, ये dilip kumar की जो पत्नी है सायरा बानो उन्हीं का बंगला है, अभी उसी में रह रहे हैं क्या?
हाँ जी, उसी का बंगला। हाँ, उसी में रह रहे हैं।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये जो गेट है आ, पूरा ऐसा आपको दिख जाएगा इसे ऊपर जो है बड़े बड़े पेड़, और मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखा देता हूँ। अंदर देख सकते हैं आ, बंगला जो है इसी बंगले में dilip kumar की जो अभी पत्नी है सायरा बानो वो अभी यहाँ पे रहती है। फिलहाल अभी ये जो बंगला है इस बंगले में सायरा बानो अभी रहती है, अकेले रहती है। dilip kumar और सायरा बानो का जो कोई भी संतान नहीं था, तो अभी इस बंगले में वो अकेले ही रहती है। ये देख सकते हैं पूरा जो है बंगला है, यहाँ से लेके और पीछे तक है, बहुत स्पेस है यहाँ। और ये जो रोड है एक बार फिर बता दूँ, ये नरगिस दत्त रोड है। आगे आप जाएंगे, आगे थोड़ा आगे जाएंगे तो आपको संजय दत्त का घर मिलेगा, इमरान हाशमी का घर है। और यहाँ से आप जैसे राइट लेंगे, दो मिनट का रास्ता है, तो आप आगे जाएंगे तो आपको जो रणबीर कपूर, ऋषि कपूर का जो बंगला है वास्तु, वो भी मिल जाएगा।